दोस्तों, हम काफ़ी टाइम से ऑब्जर्व तो कर ही रहे थे कि अरेबियन सी में जो cyclones आ रहे हैं उनकी फ्रीक्वेंसी, उनकी इंटेंसिटी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है पहले की तुलना में। और अब इसी ऑब्जर्वेशन को प्रॉपर साइंटिफिक लिटरेचर के साथ रिसर्च पेपर्स में भी पब्लिश किया जा रहा है एंड साथ साथ कुछ कारण भी दिए जा रहे हैं। तो क्या कारण है, क्यों अरेबियन सी में cyclones बढ़ रही हैं और क्या है एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशन और क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स एंड अप्रोचेस उन लोगों ने बताए हैं, साइंटिस्ट ने बताए हैं with respect to increasing cyclones in Arabian Sea. तो आइए आज इसी टॉपिक पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, इससे पहले आगे बढ़ूं, आपको बता देता हूं मेरा नाम Kinjal Choudhary है और आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। और साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री Special Classes हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आज का सवाल देख लीजिए। तो ट्रॉपिकल cyclones के ही संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, आपसे पूछा जा रहा है क्या सही है। आप चाहें तो इसका आंसर अभी पॉज करके कर दें या फिर लेक्चर के अंत में हम जरूर इस पर चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले जानते हैं न्यूज में क्या है। तो न्यूज में है दोस्तों कि भाई जो हमें मालूम है, कुछ नया नहीं है, कि सिग्निफिकेंट इंक्रीज हुआ है किसमें, इंटेंसिटी में, फ्रीक्वेंसी में, ड्यूरेशन में, किसके, cyclones के, कहां पर, अरेबियन सी में। तो ये हमें मालूम है और यही नई स्टडी भी बता रही है। वहीं अगर आप देखें बे ऑफ बंगाल की बात करें तो वहां पे कोई ऐसा सिग्निफिकेंट इंक्रीज या डिक्रीज, रादर चेंज नहीं दिख रहा है विद रिस्पेक्ट टू जो cyclones हैं उनकी इंटेंसिटी, फ्रीक्वेंसी, ड्यूरेशन में। तो ट्रॉपिकल cyclones के संदर्भ में जो रिसर्च है आइए उसको जानते हैं। तो ये स्टडी पब्लिश हुई है एक रिसर्च पेपर क्लाइमेट डायनामिक्स में, और उसमें पाया गया है 1982 एंड 2019 के बीच में उन्होंने पाया कि जो भाई cyclones हैं उनकी फ्रीक्वेंसी 52% से इंक्रीज की है अरेबियन सी में। तो अरेबियन सी में 1982 की तुलना में साल भर में जितने cyclones बनते थे 2019 में उससे 52% ज्यादा cyclones बनते हैं। नंबर टू, जो cyclones है अगर हम उनकी ड्यूरेशन की बात करें तो वो भी 80% इंक्रीज हुई है। यानी ये cyclones अगर आप देखें तो साइक्लोजेनेसिस के बाद लंबे देर तक डिस्ट्रक्शन ऑफ cyclone, यानी लंबे देर तक cyclones चल रहे हैं, वो ड्यूरेशन भी बढ़ गई है। साथ ही साथ cyclone की जो इंटेंसिटी है, यानी वो जो इंपैक्ट कर रहा है, जो हवाएं चल रही हैं, उसकी जो गति है, वो अगर आप देखें तो वो 20% से प्री मानसून पीरियड में इंक्रीज की है, और अगर आप पोस्ट मानसून पीरियड में देखें तो वो 40% से इंक्रीज हुई है। इसके सिवा जो cyclone की एनर्जी है अरेबियन सी में वो 3 गुना से बढ़ी है, 3 गुना से बढ़ी है। तो यही दोस्तों कुछ फाइंडिंग्स हैं इस रिसर्च पेपर की। तो इसके पीछे क्या कारण है दोस्तों? इसके पीछे साइंटिस्ट दो कारण दे रहे हैं, दोनों के दोनों ही climate change and global warming से जुड़े हुए हैं। तो पहला कारण दिया जा रहा है कि जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो ग्लोबली अर्थ के जो ओशंस हैं उनकी टेम्परेचर 0.8 डिग्री सेल्सियस से 0.9 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ी है, लेकिन अरेबियन सी एक एनोमली शो कर रहा है, वो अगर आप देखें तो 1.2 से 1.4 डिग्री सेल्सियस तक ज्यादा गर्म हुआ है। तो ज्यादा गर्म होने की वजह से ज्यादा cyclones बन रहे हैं। अब आपके मन में ये ख्याल आएगा ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसके लिए आपको cyclones कैसे बनते हैं, ट्रॉपिकल cyclones कैसे बनते हैं, ये समझना होगा। तो दोस्तों ट्रॉपिकल cyclones बनने के लिए वार्म पानी, वार्म ओशंस का होना जरूरी है, वार्म सी का होना जरूरी है, क्योंकि जब पानी गर्म होता है तो वो उतना ज्यादा इवेपोरेट करता है, तो इसलिए गर्म सी सरफेस है तो ज्यादा से ज्यादा पानी क्या होगा, warm moist air over the ocean बनेगा, जो कि क्या करेगा, वाटर वेपर बनेगा, और वाटर वेपर बनेगा और ये अपर एटमॉस्फेयर में जाएगा। जैसे ये गर्म होके ऊपर उठेगा ये एडायबेटिकली कूल होगा। जब ये एडायबेटिकली कूल होगा, अब एडायबेटिक कूलिंग कैसे होती है इसके लिए आपको I am pretty sure आपने क्लाइमेटोलॉजी के लेक्चर्स देखे होंगे। तो ये एडायबेटिकली कूल होगा, जैसे ये एडायबेटिकली कूल होगा तो वाटर वेपर वापस वाटर ड्रॉपलेट में कंडेंस हो जाएगा, तो वाटर वेपर कंडेंस होगा, वाटर ड्रॉपलेट्स बना देगा। अगर वो कंडेंस हो जाएगा तो वाटर वेपर जैसे ही वाटर ड्रॉपलेट्स बनाएगा तो कंडेंसेशन के दौरान वो लेटेंट हीट रिलीज करेगा। तो लेटेंट हीट जैसे ही यहां पर रिलीज होगा तो वैसे ही वाटर वेपर तो वाटर ड्रॉपलेट में बन गया, लेकिन आसपास जो हवाएं थी वो हवाएं क्या हो गई, गर्म हो गई। वो गर्म हो गई तो उसके वजह से ये वार्म एयर क्या हो जाएगा, और ऊपर उठ जाएगा, और ऊपर उठ जाएगा। तो यहां पे कुछ वैक्यूम ऐसा बनेगा, तो उसको फिल करने के लिए नीचे से हवाएं जाएंगी, इस तरफ रश करेंगी। तो इस प्रकार से ये नीचे से हवाएं जो कि वाटर वेपर में रिच हैं, जैसे ही वो ऊपर जाएंगी फिर वो कंडेंस हो जाएंगी, वो गर्म हो जाएंगी लेटेंट हीट रिलीज करके। वो जैसे ही गर्म होंगी ये वापस हवा ऊपर उठ जाएगी। तो इस प्रकार से ये प्रोसेस चलता रहेगा। ये कब तक चलता रहेगा? जब तक नीचे में गरम गरम पानी मिलता रहेगा। तो ये कितना गर्म होना चाहिए? 26 डिग्री से ज्यादा temperature significant depth of water तक होना चाहिए। अब अगर ओशन में वो 26 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर वाला डेप्थ कहां पर है, अगर कहीं पर ज्यादा गहरे पानी तक पानी 26 डिग्री या उससे ज्यादा टेम्परेचर की है, यानी ज्यादा वाटर मास क्या है, गर्म है, तो जाहिर सी बात है अगर ज्यादा वाटर मास गर्म है तो ज्यादा वाटर ड्रॉपलेट, ज्यादा वाटर वेपर बनेगा। और अगर कहीं पर दूसरे जगह आप देखें, मान लीजिए यहां पर थोड़ा सा ही वाटर मास क्या है, 26 डिग्री या उससे ज्यादा टेम्परेचर रखता है, तो वहां पे क्या होगा, तो वहां पे अगर आप देखें तो कम water vapour, water water vapour कम वाटर इवेपोरेट होके वाटर वेपर बनेगा, यानी कम वाटर ड्रॉपलेट्स कॉन्डेंस होंगे, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे cyclone बनने की चांसेस क्या होंगी, लो होंगी। जहां पे ज्यादा गहरा पानी गर्म है वहां पे cyclones बनने के चांसेस क्या होंगे, हाई होंगे। तो दोस्तों इसी को कहते हैं ट्रॉपिकल cyclone हीट पोटेंशियल। कितना गहरा पानी 26 डिग्री या उससे ज्यादा गर्म है, that is tropical cyclone heat potential. तो ट्रॉपिकल cyclone हीट पोटेंशियल अगर हम अरेबियन सी की देखें तो वो भी आप पाएंगे इंक्रीज की है। ये देखिए आने वाले दिनों की फोरकास्ट है 19 सितंबर 2021। तो इसमें आप देखिए ये बढ़ रहा है, देख सकते हैं 15, 16, 17, 18, 19 तक का ये फोरकास्ट है। तो आप देख सकते हैं अरेबियन सी में कुछ इलाके हैं जहां पर पानी गहराई तक 26 डिग्री या उससे ज्यादा गर्म है। तो इस वजह से ट्रॉपिकल cyclone हीट पोटेंशियल भी आप देखें तो कुछ इलाकों में बहुत ज्यादा है, तो जाहिर सी बात है वहां पर cyclone बनने के चांसेस भी हाई होंगे। वो केंद्र बिंदु हो सकते हैं जहां पर cyclone बन सकते हैं। तो इस रिसर्च ने पाया है कि जो वेस्टर्न कोस्ट है इंडिया का वो बहुत ज्यादा इफेक्टेड होगा। तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला ये सारे इंपैक्टेड होने वाले हैं। पर सबसे ज्यादा इंपैक्ट यहाँ पर लक्षद्वीप पर होने वाला है, क्योंकि लक्षद्वीप अगर आप देखें तो ये आइलैंड ग्रुप अगर आप देखें तो समुद्र से बस थोड़ी ही ऊंचाई पर है, कोरल्स का बना हुआ कोरल आइलैंड्स है। तो इनकी सर्वाइवल आने वाले दिनों में साइक्लोनिक एक्टिविटी से जो कोस्टल इरोजन हो रही है उससे क्या हो रहा है कि काफी तेजी से जो आइलैंड्स हैं वो इरोड होते जा रहे हैं और साथ ही साथ सी लेवल भी राइज हो रही है, तो इस वजह से ये डूब रहे हैं। तो आने वाले दिनों में इनकी अस्तित्व पर भी सवाल बन रहा है कि क्या लक्षद्वीप आइलैंड्स बचे रहेंगे या नहीं रहेंगे, तो उन पर भी सवाल उठ रहा है, ऐसा रिसर्चर्स ने पाया है। तो रिसर्चर्स क्या किया जाए उस पर भी एडवाइस दे रहे हैं, क्या करना चाहिए कि वेस्टर्न कोस्ट में हमें क्या करना चाहिए। तो अदर देन ट्रेडिशनल मेथड्स कि हम cyclone को बेहतर फोरकास्ट करें, टाइमली इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट करें एंड टाइमली लोगों का इवैक्यूएशन कर सकें, अदर देन दैट वो कुछ सोल्यूशन भी बताते हैं, रादर कुछ स्टेप्स बताते हैं जिससे cyclone के इंपैक्ट को मिटिगेट कर सकते हैं, कुछ कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये कहते हैं कि आप मैनग्रोव्स को बचाइए इन इलाकों में, क्योंकि जो मैनग्रोव्स होते हैं ये क्या करते हैं, जब cyclone की हवाएं आती हैं तो उसके लिए ये एक विंड ब्रेक का काम करते हैं, तो उसकी हवा की गति को स्लो कर देते हैं, तो एनर्जी कम हो जाती है। साथ ही साथ जो कोस्ट से जो पानी ऊपर उफनता हुआ आ रहा है, जिसे स्टॉर्म सर्ज कहते हैं, तो उस स्टॉर्म सर्ज के पानी को भी ऊपर बढ़ने से ये मैनग्रोव कुछ रोकते हैं। तो इस तरीके से ये फ्लड से भी बचाते हैं और जो काइनेटिक एनर्जी है हवा की उसको भी कम कर देते हैं, तो हवा का इंपैक्ट भी कम करते हैं। दूसरा इन्होंने कहा है जो लो लाइंग रीजन है, जो कि cyclone प्रोन है पर लो लाइंग रीजन है, तो उन इलाकों में cyclone से जब स्टॉर्म सर्ज होती है तो काफी ज्यादा कोस्टल इरोजन भी होती है एंड सी लेवल के साथ राइज हो रही है। तो जब कोस्टल एक तरफ क्या हो रहा है, इस प्रकार से अगर लैंड है तो एक तरफ तो इंक्रीजिंगली कोस्टल इरोजन हो रहा है, जिससे क्या हो रहा है, ये इलाका अगर आप देखें तो यहाँ का मिट्टी कट कट के बह बह के समुद्र में खींचा चला जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता जा रहा है, ये इस तरीके से ये इलाके अगर आप देखेंगे तो ये कुछ ऐसे कट जा रहे हैं। तो ऑब्वियसली काफी इलाका इनका क्या हो जा रहा है, समुद्र में समाता जा रहा है, समुद्र में समाता जा रहा है। तो इस प्रकार से ज्यादा जो लो लाइंग एरिया है वो समुद्र में समा जाएगा। तो इसके लिए बहुत जरूरी क्या है, इसके लिए जरूरी है कि यहाँ पे जो नदियां आ रही हैं वो साथ में मिट्टी लेके आती हैं। तो मिट्टी क्या करती रहे, कंटिन्यूअसली जितना समुद्र काटे उतना मिट्टी ये रिप्लेनिश कर दे, तो क्या होगा, नेट इक्विलिब्रियम बना रहेगा। तो अब पानी कट के, पानी काट के मिट्टी बहा के नहीं ले जाएगी। तो इसीलिए ये कह रहे हैं कि यहाँ पे मिट्टी कौन लाता है, जो नदियां यहां पर मिल रही हैं वही ला रही हैं। तो उन नदियों को अविरल यहां तक पहुंचने दें तो वो फ्रेश वाटर लाते हैं, सेडिमेंट्स लाते हैं, न्यूट्रिएंट्स लाते हैं इन एस्चुरीज में, इन डेल्टाज में। तो इस प्रकार से ये कंटिन्यूअसली सेडिमेंट को रिप्लेनिश करते हैं और इस तरीके से अगर आप देखें तो कोस्टल इरोजन से जो मिट्टी का नुकसान होता है उसके लिए मेकअप कर देते हैं। तो इसलिए कल को जब सी लेवल राइज होगी तो आपका मिट्टी कटा हुआ नहीं होगा, तो सी लेवल राइज भी होगी तो भी आप उससे बेहतर लड़ पाएंगे। तो बहुत जरूरी है आप अपने डैम्स को बेहतर मैनेज करें, क्योंकि ये डैम्स ही तो हैं जो कि इस नदी को रोक देते हैं। और जहां पर भी नदी कुछ इस प्रकार से चल रही है, अगर यहां पे ऐसे डैम्स बना दें तो इस प्रकार से डैम में जब नदी बह रही है तो डैम के इस कोने में क्या होगा, यह मिट्टी भी इसका यहीं पर रह जाएगा। तो इस प्रकार से मिट्टी फिल्टर आउट हो जाता है, तो मिट्टी लो लाइंग रीजन तक पहुंच ही नहीं पाता है। तीसरा, ये साइंटिस्ट जो हैं, रिसर्चर्स हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, इनमें से काफी पॉलिसी मेकर्स जो कि इस रिसर्च में कंट्रीब्यूट किए हैं वो आईपीसीसी में भी कंट्रीब्यूट करते रहते हैं। तो उनका कहना है कि जो भारत का कोस्टल रेगुलेशन जोन है उसको हम बेहतर प्रिपेयर करें एंड उसको Climate Change से लड़ने के लिए भी हमें सक्षम बनाना होगा, सो that आने वाले दिनों में जो Climate Change का प्रभाव होगा कोस्टल इलाकों में, उसको ध्यान में रखते हुए कोस्टल रेगुलेशन जोन जो कि कोस्टल इलाकों में डेवलपमेंट को कुछ रेगुलेट करते हैं, वो रेगुलेशन को climate change ready and climate change से लड़ने के लिए सक्षम बनाना होगा। तो बेहतर प्लानिंग की भी बात कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों आज का सवाल देख लेते हैं। तो आज का सवाल है, ट्रॉपिकल cyclones के संदर्भ में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही है। तो स्टेटमेंट वन।
समुद्र जितना गर्म होगा उतना ही ज्यादा चांसेस है cyclone बनने का। ये सारे स्टेटमेंट्स ट्रॉपिकल cyclone के कंटेक्स्ट में दिए गए हैं। तो बात सही है, ट्रॉपिकल cyclone के लिए पानी जितना गर्म होगा उतना ज्यादा सी वार्म, तो उतने ज्यादा cyclone फॉर्मेशन की चांस। इसी को क्या कहते हैं? ट्रॉपिकल cyclone हीट पोटेंशियल। तो इनडायरेक्टली ये स्टेटमेंट यही कह रही है कि ट्रॉपिकल cyclone हीट पोटेंशियल ज्यादा है तो cyclone बनने के चांसेस ज्यादा हैं। स्टेटमेंट टू क्या कहती है? Tropical cyclones are powered by the release of latent heat of condensation. तो क्या ये भी सही है? जी हाँ, ये भी बिल्कुल सही है। तो ट्रॉपिकल cyclones अभी हमने देखा ना कैसे पावर होते हैं। यहाँ पे जैसे ही वाटर वेपर वाटर ड्रॉपलेट बनता है, लेटेंट हीट रिलीज हो जाता है, तो आसपास की हवाएं गर्म हो जाती हैं, गर्म होके ये हवाएं ऊपर उठ जाती हैं। तो इस प्रकार से यहां पर अगर आप देखें तो ये वैक्यूम जैसा क्रिएट होगा, तो नीचे से हवा को फिर खींचेगा, तो लेटेंट हीट इस cyclone रूपी इंजन को चलाता है। तो याद रखिएगा ट्रॉपिकल cyclones को कौन पावर करता है? लेटेंट हीट करता है। क्या टेम्परेट cyclones को भी लेटेंट हीट पावर करता है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक करें, PathFinder चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। जब भी Unacademy आए यूज the code KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको सिर्फ टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, आपको मेरे द्वारा आपको मेंटरशिप मिलेगी, आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं ये कोड यूज करने के बाद, एंड आपको हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेगी और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में मैं आपको डायरेक्टली प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो आप निश्चिंत होकर ये कोड यूज करें और फिर मुझसे संपर्क करें। दोस्तों आपको बता देता हूं कि आखिरी कुछ दिन चल रहे हैं प्राइस हाइक आने के पहले, तो बस कुछ दिन बच रहे हैं, प्राइस हाइक आने वाली है, तो कुछ ही दिन बच रहे हैं दोस्तों। इस वक्त अनबिलीवेबल प्राइस पे आपको Unacademy सब्सक्रिप्शन मिल रही है। तो अगर आप प्लस जीएस सब्सक्रिप्शन देखें तो forty thousand ninety five rupees में मिल रही है जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल करेंगे। प्लस कॉम्बो एक साल की forty six thousand seven hundred forty rupees में मिल रही है। आइकनिक जीएस sixty thousand three hundred forty five rupees में, आइकनिक कॉम्बो जिसमें जीएस भी है और ऑप्शनल भी है, तो ये sixty three thousand nine hundred eighty nine rupees में मिल रही है। ऑब्वियसली जब आप कोड KC10 यूज करेंगे, और अगर आप दो साल तीन साल की लेंगे तो आपको और भी ज्यादा डिस्काउंट मिलने वाले हैं। तो दोस्तों आपको कहना चाहूंगा आखिरी कुछ दिन है, सत्रह सितंबर के बाद आपको ये ऑफर नहीं मिलेगा। तो जबरदस्त ऑफर है, इसका फायदा उठाएं एंड इसका मैक्सिमम बेनिफिट लें। आपको ट्वेंटी बुक्स भी घर पहुंचवा दी जाएंगी अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें वन ईयर सब्सक्रिप्शन ऑनवर्ड्स आपको ये फ्री मिल रहा है। दस हज़ार रुपये की कीमत की किताबें आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कौन कौन सी किताबें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। लोन की भी फैसिलिटी है दोस्तों, नीचे एक लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर है, तो उसको आप क्या करें, जाके उसको फिल करें। आपके जो भी सवाल हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके उन जवाब सब जवाबों का ज़रूर, आपके सवालों का जवाब आपको दूंगा। तो मैं या फिर मेरी टीम से कोई ना कोई आपको ज़रूर अप्रोच करेगा एंड कोशिश करेगा, कोशिश रहेगी कि मैं ही आपको अप्रोच करूं। इसके सिवा दोस्तों आपको कह देता हूं कि भाई Unacademy मेगा कॉम्बैट ऑफर है, आपको मालूम है 10 करोड़ की स्कॉलरशिप प्राइस है। KC10 code का यूज़ कीजिए 19 सितंबर एंड 100% डिस्काउंट हो सकता है आपको Unacademy सब्सक्रिप्शन पर। लेजेंड्स विजडम सीरीज चल रही है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो इनसे आप बहुत कुछ सीखेंगे, तो इसका हिस्सा बने। प्लस सब्सक्रिप्शन की 2 साल की कीमत है चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये, use the code KC10। Iconic subscription की कीमत है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की 1 साल की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये। फ्री टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो KC10 code का इस्तेमाल करें और इसका हिस्सा बने।